खेलो बच्चों अनलाइन क्लास में आप लोगों का सवकत है आज हम कड़ोंगे एक सब्जेक्ट Grammar तो Grammar के आज हम लिखने लेसन नम्बर 11 लेसन नम्बर 11 हमारा है Conjunction Conjunction मतलब सहीयोजग सहीयोजग किसी कहते हैं मतलब दो शब्दो या दो वाक्यों को तो जो शक्त जोड़ता है उसे हम सही होज़त कहते हैं ठीक है अब उसका definition देते हैं The words used to join two words और sentences are word conjunction मतलब दो शब्तों या वाक्यों को जोडने वाले शब्त को conjunction कहते हैं या फिर conjunction कहलाते हैं मतलब दो बाक्यों को जोड़ना और दो शब्तों को जोड़ने वाले जो शब्तों होता है जो word होता है उसे हम कहते हैं conjunction कहते हैं तो इसका example अब देखी है हां नमबर वर राम और शान केम टू मी राम और शान मेरे पास है मतलब इसमें राम और शान राम और शान को जोड़ने का काम कौन कर रहा है एंड कर रहा है ठीक है जैसल कहते हैं न मंबी और पापा भाई और वहन दीन और राम मतलब इस तरह से ये शाब्दों को जोड़ने का काम कौन कर रहा है और कर रहा है तो इसमें दोनों को जोड़ने का खाम कर रहा है एंड कर रहा है एंड कर रहा है ठीक है तो एंड किया हमारा कंजक्षन हो गया मतलब मेरे पास नहीं है पर उसके पास नहीं है इसमें दो सेंटेंज हैं ठीक है तो इसमें दो शब्दों जोड़ने का काम करता है लेकिन यहां में जो थाड़ा है इसमें दो वाक्यों को जोड़ा है जोड़ा है ठीक है I have a pen मेरे पास pen है but but he has none इसके पास नहीं ठीक है तो but क्या कर रहा है but क्या कर रहा है इसमें दो जो सिंटेंज को एक सिंटेंज बना रहा है एक वाक्यों ठीक है तो यह हो गया हमारा इसमें सैंटो जब मतला conjunction ठीक है आख मंबर फोट लेकिन जोंदी भातलो एक प्यूंतना है आख मंबर फोट और इसमें दो क्या कर रहा है अख मंबर आख मंबर लेकिन लेकिन वा फेल इसमें वह बिल रहा है अखिन अख कर रहा है तो तो इसके कंजेक्शन क्या है कंजेक्शन में और पर किन्तु परंतु या लेकिन यह सब वर्ड उसमें यूज होगा यह सब क्या है कंजेक्शन ठीक है बच्चों तो इसकी बार हम देखेंगे इसका एक्सेसाइज ठीक है जो अब हम देखेंगे लेसन नमबर 11 कंजेक्शन का एक्सेसाइज 10 अब इसमें हैं नीचे दिए खाली स्थानों में उचित कंजेक्शन भरो यहां पर आज सेंटेंस दिये हैं अब इसमें खाली स्थान है जहां पर हमको कंजेक्शन भरना है ठीक है हम पहला देखेंगे he has one dog filling the blanks one cat उसके पास एक डॉग है और a cat मतलब and क्या आएगा यहां पर and आएगा कंजेक्शन ठीक है उसके पाद दूसरा देखेंगे राम filling the blanks में and sonu read in my class राम और sonu मेरी क्लास में पढ़ते हैं तो यहां पर कंजेक्शन क्या आगया and ठीक है उसके पाद third the color of my car is black and white black और white यहां अरका color कौन सा है black and white तो end आएगा यहां पर ठीक है उसके पाद चौह था your book filling the blanks bad are in the room तो बूक और बैट की बीच में क्या आ रहा और ठीक है तुम्हारा बूक और बैट दोनो उस तक और बैट दोनो मतलब कहा है रूम में है ठीक है तो बूक और बैट ठीक है उसके बाद five he was ill but he went to school उसे बुखार था लेकिन वह स्कूल गया ठीक है तो यहां पर क्या आएगा बट यहां पर आएगा बट उसके बाद six the rat jumped upon the table and the cat jumped after मतलब बिल्ली टेबल पर कूदी और कैट भी उसके बाद जम की बाद बिल्ली भी जम की ठीक है seven the car is in the house but we do not use it car house में घर में है लेकिन उसका यूज नहीं करते हैं उसके बाद eight she will come to my house at ten o'clock और ten thirty तलब four मेरे घर पे आएग दस आएथी दस या साड़े दस ठीक है तो यह सब हो गया conjunction